Hello everyone, स्वागते हैं आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWT Job में All India Candidates के लिए काफी अच्छी वेकंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है यदि आपने BAD किया है, BSTC किया है, BTC, DLAD किया है, DAD किया है और इसके लाबा Special Educator, और भी कई पोस्ट्र है, जो कि हम नोटिफिकेशन में देखेंगे आयू सीमा 21 से लेकर 55 यर तक के कैंडिएट आविदन कर सकते हैं फ्रेशर बिलकुल एलिजिबल रहेंगे चलिए देख लेते हैं, नोटिफिकेशन में, कैसे जो है application form आप डाउनलोड करेंगे क्योंकि official website पर ही जो है notification मिलेगा आपको और application form भी आप लोगों को वहीं पर मिलेगा तो कैसे selection रहेगा इसमें, सारी चीज़ें डेटेल में जानेंगे यदि आपका subject होगा, तो लास्ट तक वीडियो के बने रहें सारी चीज़ें, क्योंकि comment में आप जो भी candidate पूछते हैं वो वीडियो को अधूरा सुनते हैं, और उसके बाद comment करते हैं तो आप पूरा वीडियो सुनें, और पूरा notification को भी पढ़ें लिंक आप लोगों को वीडियो के निचे description box में share किया ही जाता है आप उस पर क्लिक करें, पूरा विज्यापन पढ़ना है अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है, उसके बाद ही comment में पूछ सकते हैं सबसे पहले official website पर, contract base पर जो vacancy है उसे हम discuss कर लेते हैं, teaching and non-teaching staff के लिए यहाँ पर vacancy Air Force बालभारती स्कूल से है Air Force Schools और Golden Jubilee Institute से है तो यहाँ पर 9 सितमबर 2024, यानि आज की date का जो TCT, Sanskrit, English and Science इसका जो है निकल चुका है, तो इसमें तो नहीं कर पाएंगे क्योंकि केवल interview के लिए जाना था अभी जो है, 10 सितमबर के लिए आप पहुँच सकते है PRT primary teacher, arts की जो vacancy है और PRT general में कोई भी आपका subject है, इसके लिए आप आविदन कर सकते हैं चीक है? और इसमें जो है डारेक्टी स्कूल में ही पहुँचना है और इसकूल जाकर ही जो है फॉर्म आपको समिट कराना है रजिस्ट्रिशन टाइम तक जो है आप पहुँच जाएं इसमें समय जो है साड़े आठ बजे से नो बजे तक है और साड़े नो बजे से दस बजे तक कोच स्पोर्ट्स की जिसमें फुटबॉल है और डॉक्टर की वेकेंसी है नर्सिंग असिस्टेंट की वेकेंसी है एर फोर्स स्कूल बालवारती में स्पेशल एजुकेटर की वेकेंसी है लोवर डिविजन कलर्क अकाउंट की वेकेंसी है तो इसमें कोच के लिए और nursing assistant के लिए 11 सितंबर को interview रहेगा तो reporting time जो है साड़े 8 बजे से है और special educator LDC के लिए 12 सितंबर को आपको पहुँचना है साड़े 8 बजे किस जगे पे जाना है तो आप जिस भी school के लिए apply करेंगे suppose PRT Arts के लिए apply कर रहे हैं तो आपको यहाँ TAFS इस school में जाना है और school का नाम है The Air Force School Subrato Park New Delhi ठीक है इसके लिए और special educator के लिए अगर आप apply करेंगे तो Air Force Golden Zubli Institute यहाँ पे पहुचना है आपको ठीक है तीनों का address यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ पहुचना है आपको 300 रुपीज का demand draft बनाना है फॉर इच पोस्ट किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप आविदन करना चाहते हैं यह 300 रुपे का demand draft आपको बनाना है अपने साथ जो है Proof of Data of Birth Matriculation Certificate आपकी Qualifying Degree Mark Sheet B.A.D.A.D.A.D. जो भी आपने किया है Experience अगर है बिना Experience के आप बिलकुल apply कर सकते हैं ठीक है यह सब कुछ आपको लेके जाना है TGT Sanskrit के लिए जो है और English Science इसके लिए निकल गया है PRT की देख लेते हैं PRT में Qualification क्या माग रहे है PRT General के लिए 35,400 salary है तो इसमें 50% marks के साथ में 2 साल का Diploma Elementary Education में इसमें B.A.D. वाले भी apply कर सकते हैं और CTAT या आपकी राज्यका TAT क्लियर हो Paper 1 इसमें 3 सब्जेक्ट की वेकेंसी है PRT General में Hindi, Maths और English ठीक है Arts के लिए salary वही है 35,400 PRT Arts के लिए 12th और Full Time Diploma आपका Painting, Sculpture, Fine Art में हो 12th के साथ में या graduation के साथ में आपने Diploma किया है Drawing या Painting का तो apply कर सकते हैं या MA in Drawing, Painting है Fine Art है तो भी apply कर सकते हैं Coach Sports की जो वेकेंसी है तो इसमें male की एक वेकेंसी है और Air Force School बाल भारती स्कूल में female की एक वेकेंसी है 44,900 salary है graduation 50% marks के साथ में और Physical Training आपकी Diploma degree जो भी आपने किया है V.P.E.D. अगर आपने किया है इसमें 30 से 50 साल उम्र रखी गई है Coach Football के लिए salary 44,900 है V.P.E.D. वाले graduation diploma आपका Physical Training में डॉक्टर की दो वेकेंसी है 50,000 salary MBBS वाले B.S.C. nursing अगर किसी ने किया है तो इसमें 19,900 salary रहेगी यह अभी जो हम देख नहीं है सब Contract Base पर वेकेंसी है Special Educator की जो वेकेंसी है यह भी Contract Base पर है 35,400 है सबकी salary अलग अलग है तो आप पूरा notification चेक कर सकते हैं B.A. या B.S.C. B.A. या B.S.C. अपने 50% marks के साथ में और एक साल का Diploma Special Education में या दो साल का D.A.D. Special Education में L.D.C. के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो 12 आपकी commerce में minimum typing speed आपकी 40 word per minute Hindi या English ऐसा कुछ नहीं लिखा है इसमें बस typing speed आपकी 40 word per minute लिखा है Proficency in Office MS Word, MS Excel यही स्कूल में जो है मांगा जाता है MS Word, MS Excel पर आपको काम करना आना चाहिए Maximum Upper Age Limit for All Post Sports Coach को छोड़कर सब की 55 year ठीक है 55 साल यह तो contact base per vacancy थी और इसका जो है आपको मिल जाएगा Application Form Official Website पर ही Air Force School, Balbharati School The Air Force School और The Air Force School Golden Jubilee Institute ठीक है यह तीनों का एक ही form है इसको fill कर लेना है Demand draft 300 रुपीज का लेकर अपने document के साथ में Original, Mark Sheet, Documents सभी चीज़ें आप लेकर जाएंगे ठीक है अब जो है हम देख लेते हैं दूसरा notification उसके बाद जो दूसरा notification है जो की permanent post है Headmistress की regular है Female candidate apply करेंगी graduation या post graduation 50% marks में हो आपकी या आपने graduate किया हो 50% marks में या post graduate साथ में आपके पास B.Ed होना चाहिए या D.Ed, B.T.C. ठीक है कोई भी diploma हो आपका teaching में 50% marks के साथ में English medium में पढ़ाना होगा और फिलाल इसमें जो है अनुभव को इन्होंने desirable में रखा है अनुभव नहीं चाहिए लेकिन अगर आपके पास अनुभव है तो बिल्कुल आप लोग apply करें क्योंकि इतनी बड़ी post है salary काफी अच्छी है 45 यर इसमें उम्र रखी गई है अब इसमें जो है कैसे apply करना है तो वही 300 रुपीज का demand draft बनाना है आपको Air Force Golden Jubilee Institute इसमें vacancy है head ministries की ठीक है अपने सभी document जो अभी बताये थे मैंने ये सभी इनकी photocopy के साथ में application form पूरा फिल करके स्कूल में आप लोगों को submit कराना है 2 सितंबर से starting थी और 17 सितंबर last date है ठीक है तो बस आप लोगों को बता देती हूँ Air Force Golden Jubilee Institute official website पर आना है और सबसे उपर आपको मिलेगा यहाँ पर contract waste पर और permanent vacancy सभी के लिए application form उपर सबसे उपर देखें notification for walk-in interview application form for walk-in interview ठीक है इस पर click कर लेंगे तो यह application form आपको मिल जाएगा उसके बाद थोड़ा सा wait करना है आपको और hamistrys के लिए notification और application form तो यह application form hamistrys primary wing के लिए link आप लोगों को मिल जाएगा वीडियो के नीचे description box में thank you